Diwali recipes में आज हम बनाने वाले हैं बेसन के लड्डू। खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और टेस्टी बनने वाले हैं। क्या आपके भी लड्डू बनाते वक्त ना चिपचिपे हो जाते हैं, कनीदार नहीं बनते हैं, उसी के साथ खाते ही गले में चिपक जाते हैं। ये सारे प्रॉब्लम का सोल्यूशन सिर्फ आपको यहाँ पे मिलने वाला है free online cooking class cooking के ABCD में। तो चलिए recipe को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बना कर लेंगे चाशनी। चाशनी से बनाएंगे भूरा। भूरा बनाने की वजह यह है कि जो हम बेसन के लड्डू बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा कनेदार बनते हैं, रवादार बनते हैं, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। आप चाहे तो पीसी हुई चीनी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन उससे ये वाले लड्डू में जो बात होती है ना, वैसे वो वाले लड्डू में बात नहीं होती है। तो देखिए यहाँ पे मैंने डेढ़ कटोरी चीनी ली थी और उसमें एक कटोरी पानी डालकर इस तरह से चाशनी बना कर ली है और इसे कंटिन्यू चम्मच चलाते रहना है जब तक ये गाढ़ी नहीं हो जाती तब तक। तो इस तरह से चाशनी का कलर बदलना चाहिए और जैसे ही कलर बदलता है इस तरह से गाढ़ी हो जाती है। हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। गैस की फ्लेम बंद करने के बाद इसे मैंने गैस से नीचे उतार दिया है और इस तरह से कंटिन्यू चम्मच चलाते रहना है। यहाँ पे कोई भी मोमेंट स्किप नहीं होना चाहिए, अगर स्किप हो गया ये जो चाशनी है पत्थर में बदल जाएगी, फिर आपको मिक्सी जार में इसे पीस कर लेना होगा। तो देखिए कंटिन्यू चम्मच चलाते रहने के बाद ना इस तरह से ये दानेदार बूरा बन गया है। अगर आपकी चाशनी में कोई लम्स आ गए हैं तो आप उसे मिक्सी जार में पीस कर ले सकते हैं। उसके बाद आपको उसे फिर से एक बार छान कर लेना होगा, इसीलिए वहाँ पे कंटिन्यू चम्मच चलाना है ताकि हमें और भी ज़्यादा काम ना गिरे। तो देखिए आप कढ़ाई लेनी है, कढ़ाई जाड़े तले की लेनी है और यहाँ पे मैंने छान कर बेसन का आटा ली हूँ एक कटोरी और आधा कटोरी यहाँ पे मैं रवा लेने वाली हूँ। तो देखिए दोनों चीज़ें अच्छे से मिक्स करके लेनी है। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ कटोरी चीनी ली थी, उस हिसाब से यहाँ पे अगर आप पूरी तरह से बेसन लेने वाले हैं तो डेढ़ कटोरी बेसन लीजिए। तो वज़न से यहाँ पे ये 300 ग्राम है, या फिर आप आधा कटोरी रवा ले सकते हैं और एक कटोरी बेसन ले सकते हैं। तो गैस की फ्लेम लो पे रख के इसे कंटिन्यू चम्मच चलाते हुए हमें 10 से 12 मिनट तक ऐसे ही भून कर लेना है, जब तक बेसन का कच्चापन चला नहीं जाता। बेसन की जो आपको बेसन भूनते वक्त कच्ची स्मेल आने लगती है वो पूरी तरह से जानी चाहिए, तब तक हमें कंटिन्यू चम्मच चलाते हुए यहाँ पे बेसन को भून कर लेना है। तो देखिए बेसन कितना खिला खिला हो गया है, हल्का सा इसका कलर भी चेंज हुआ है। गैस की फ्लेम लो पे रख के ही सारी प्रोसेस करनी है। बेसन की कच्ची स्मेल जाने के लिए मुझे यहाँ पे 10 मिनट का वक्त लगा है। अब यहाँ पे लेंगे उसी कटोरी से एक कटोरी घी और घी को हम यहाँ पे थोड़ा थोड़ा डालते हुए दो बैचेस में कंप्लीट करने वाले हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ा घी डाल कर ले लिया है। उसी तरह से इसे कंटिन्यू फिर से चम्मच चलाते हुए भूनते रहना है। तो देखिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा सूखा लग रहा है, तो बचा हुआ घी भी हम वापस से डाल कर लेंगे। अब थोड़ा सा मेजरमेंट ध्यान में रखिए, आप जितना बेसन लेने वाले हैं उतनी ही चीनी लीजिए। घी का मेजरमेंट इतना लेना है, जैसे कि यहाँ पे आधा किलो बेसन हुआ, आधा किलो चीनी हुई, तो उस हिसाब से आपको 300 ग्राम घी लेना है।
अब आपको यहाँ पे बेसन पूरी तरह से पतला होता हुआ नज़र आएगा। इसी तरह से कंटिन्यू फिर से दो मिनट तक चम्मच चलाते रहना है। इसके अंदर ना लड्डू वाली खुशबू आने लगती है। तो देखिए हल्का सा कलर भी चेंज हुआ है। जैसे ही कलर चेंज होता है इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। हमें यहाँ पे बेसन के लड्डू को रवादार, कनीदार बनाना है, इसीलिए यहाँ पे थोड़ा सा पानी का इस्तेमाल करेंगे। तो पानी ज़्यादा नहीं डालना है, बस हाथ में थोड़ा सा लेना है और इसके अंदर डालते जाना है। तो ये वाली प्रोसेस आप एक से दो बार कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने सिर्फ एक ही बार ये वाली प्रोसेस की है। तो देखिए हाथ में थोड़ा सा पानी लेना है और इस तरह से डालते जाना है। तो जैसे हम इसके अंदर पानी डालेंगे तो बेसन फूलने लगेगा, इसके अंदर ना रवादार रवे की तरह कनी बनते जाएंगे। तो देखिए इस तरह से अब हमें कंटिन्यू चम्मच चलाते रहना है गैस की फ्लेम लो पे रख के, और इसे तब तक भूनना है जब तक इसके अंदर से ना जो हमने घी डाला है वो घी सरफेस के ऊपर नज़र नहीं आता तब तक। तो यहाँ पे फिर से हमें पाँच मिनट का वक्त लगेगा। तो देखिए जिस तरह से ये फूल गया था वापस से वही वाले पोर्शन में ये आ गया है और इसके सरफेस के ऊपर तेल भी आने लगा है। तो अब हम इस वक्त डालेंगे इलायची पाउडर एक चम्मच के करीब, या फिर अपने पसंद के हिसाब से आप यहाँ पे इलायची पाउडर डाल सकते हैं। इसे भी मिक्स करके लेंगे और यहाँ पे अब डालेंगे हमने जो चीनी का भूरा बना कर लिया है उसका यूज़ करने वाले हैं। चीनी का बूरा डालते वक्त हमें गैस की फ्लेम पूरी तरह से बंद कर देनी है और हमारी कढ़ाई अभी भी गर्म है, उसी में हम आगे की प्रोसेस करने वाले हैं। इसीलिए मैंने कहा था कि जब भी आप कोई बर्तन ले जाड़ी तले का ही इस्तेमाल कीजिए। तो चलिए अब इसे भी डाल कर लेते हैं और अच्छे से मिक्स करते हैं। तो ध्यान रखिए हमें यहाँ पे जो चीनी का भूरा बनाया है वो पूरी तरह से ठंडा होना चाहिए और जो बेसन का आटा है वो गर्म होना चाहिए। अब ये थोड़ा सा गुनगुना हो जाए तब हम इसके लड्डू बांध कर लेंगे। अपने पसंद के हिसाब से छोटे बड़े आपको जो पसंद है उस तरह से आप इसे लड्डू बांध कर ले सकते हैं। बस जो भूरा हमने मिलाया है वो अच्छे से मिक्स करके लेना है। इस तरह से आप फटाफट से लड्डू बना कर लेंगे। अगर लड्डू आपके बन नहीं रहे तो यहाँ पे आप थोड़ा सा घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। घी से ये फ़ौरन ही बनने लगते हैं। तो 300 ग्राम बेसन के आटे में यहाँ पे 15 लड्डू बनकर तैयार है मीडियम साइज़ के। आप चाहे तो इसके ऊपर पसंद के हिसाब से कोई भी ड्राई नट्स लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लड्डू बनाते वक्त ऑरेंज फूड कलर का थोड़ा सा इस्तेमाल किया था। चीनी डालने के बाद तो उसी का कलर यहाँ पे थोड़ा सा ऑरेंज में आया है। तो इस तरह से यहाँ पे लड्डू बनकर तैयार है। अगर आपको ये recipe अच्छी लगी होगी तो मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि Cooking रिलेटेड इस चैनल से बहुत कुछ सीखने को मिलता है।